हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हैं आप सब ठीक होंगे। तो आज हम बहुत ही इंटरेस्टिंग करंट अफेयर टॉपिक पे बात करने वाले हैं, इंपॉर्टेंट फेयर्स एंड फेस्टिवल 2022। ये एक बहुत ही अच्छा टॉपिक है करंट अफेयर का, जिसमें जनवरी से सितंबर तक की मैंने सारी अपडेटेड लिस्ट दे रखी है। First of its kind Naga Mirchi festival 2022 in Nagaland was celebrated for the first time in which village in September 2022। जैसे कि मैंने बताया, देखो क्वेश्चन पूछ रखा है एक नागा मिर्ची फेस्टिवल, मिर्च हर किसी ने खाई होगी, मिर्च से रिलेटेड है ये, ठीक है, स्पाइस जो होता है मिर्च। नागा मिर्च फेस्टिवल है 2022 का, नागालैंड में मनाया जाता है। हमें स्टेट बता दिया, लेकिन पूछ रखा है कौन से गांव में मनाया गया है ये पहली बार, ठीक है, पहली बार मनाया गया है इसी सितंबर 2022 में सेहामा मनाया गया है। इसके बारे में हम थोड़ा डिटेल में देखते हैं, ठीक है। देखिए फेस्टिवल है नागा मिर्चा, मतलब नागा किंग चिली, इंग्लिश में तो मिर्च को चिली बोलते हैं। फेस्टिवल है नागालैंड स्टेट में मनाया गया है, नागालैंड के कोहिमा डिस्ट्रिक्ट है वहाँ मनाया गया, कोहिमा डिस्ट्रिक्ट के सेहामा विलेज है इसमें मनाया गया। विलेज का नाम, डिस्ट्रिक्ट का नाम बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सेहामा विलेज है, कोहिमा डिस्ट्रिक्ट में है और इस बार पहली बार मनाया गया है, तो फर्स्ट एडिशन इसका अपने में ही इंपॉर्टेंट बन जाता है, ठीक है। मिर्च से है तो इससे आप समझ सकते हैं हॉर्टिकल्चर एग्रीकल्चर से रिलेटेड होगा, ठीक है। तो महोत्सव का जो आयोजन है वो डिपार्टमेंट ऑफ हॉर्टिकल्चर उद्यान विभाग के द्वारा ही किया गया था। और जो नागालैंड में हमारी जीआई टैग हो रहे हैं, नागालैंड को भी जीआई टैग इसका नागा मिर्चा ही था इसका पहला उत्पाद। मैंने साथ में नागालैंड के गवर्नर और चीफ मिनिस्टर के नाम दे रखे हैं, इनको रीड आउट करने में बहुत टाइम चला जाएगा, आप इसके गवर्नर और चीफ मिनिस्टर देखते हुए जाइएगा, ठीक है, देखते चलिएगा। हर स्टेट के मैंने गवर्नर और चीफ मिनिस्टर यहाँ पे गिवन कर रखे हैं। वैसे मैं पूरा गवर्नर और चीफ मिनिस्टर पे लिस्ट लेकर आई थी विद ट्रिक, जिसने नहीं देखे जाकर देखो, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी उसका, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत हेल्पफुल है ये, बिल्कुल ज़्यादा, क्योंकि हर स्टेट का पूछा जा सकता है, या तो सीएम पूछ लेंगे या आपसे गवर्नर पूछ लेंगे, तो इसीलिए मैं पूरी डिटेल में लिस्ट तो लाई थी, साथ ही साथ मैंने इसमें दे रखा है आप लोग के हर बॉक्स में, तो खुद से देखना, ठीक है। देन है in September 2022 an annual harvest festival Nuakhai was celebrated in which state. सितंबर 2022 में किस राज्य में वार्षिक फसल उत्सव नुआखाई मनाया गया? अब यहाँ राज्य पूछ लिया गया, तो उड़ीसा में मनाया गया फेस्टिवल नुआखाई। क्या है नुआखाई देखते हैं। उड़ीसा में मनाया गया नुआखाई, इसमें नए मौसम का स्वागत करने और मौसम के नए चावल का स्वागत करने के लिए मनाया गया था ये, ठीक है। जो नया चावल होगा वहाँ का नया राइस होगा उसके लिए, और नया मौसम आया है, सपोज करो स्प्रिंग है, समर है, विंटर है, ठीक है, बहुत सारे मौसम आते हैं हमारे, चार मौसम हैं हमारे इंडिया में, ठीक है। नुआखाई गणेश चतुर्थी के दिन मनाया जाता है और इस फेस्टिवल में देवी सलमेश्वरी को नब्बाना की पेशकश के साथ मनाया जाता है। मतलब जो देवी वहाँ की सलमेश्वरी है। अब जो सलमेश्वरी है, कहते हैं प्राचीन काल में जगत जननी, आदिशक्ति, महालक्ष्मी, महासरस्वती के रूप में इनको पूजा जाता था, ठीक है। सलमेश्वरी को उनकी नब्बाना पेशकश मतलब नब्बाना राइस को ही बोलते हैं, या तो नब्बाना बोल देते हैं या फिर नया चावल बोल देते हैं। तो उनकी पेशकश में मनाया जाता है, इनको ये दिया जाता है या चढ़ाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है fiftieth Manipur Sumang Leela festival began in August 2022 at Iobana Sumang Leela Sanglen in which city. ठीक, फिफ्टियथ नंबर का है ये मणिपुर का सुमंग लीला महोत्सव, ठीक। ये कह रहे हैं कौन सी सिटी में मनाया गया था, ये कौन सी सिटी में मनाया गया था? इम्फाल में मनाया गया था। थोड़ा देखते हैं हम इसके बारे में, ठीक। तो नाम है मणिपुर स्वामांग लीला फेस्टिवल है, स्टेट हमारे मणिपुर में मनाया गया है, फिफ्टियथ एडिशन था इस बार का, और ये मनाया गया इम्फाल में। इम्फाल के कहाँ पर मनाया गया, ठीक है, मणिपुर स्टेट हो गया, जगह हो गई इम्फाल। इम्फाल के योगाना सुमांग लीला संगलन में मनाया गया। इसमें क्या होता है, ये एक रंगमंच है, थिएटर होता है, इसमें जो महिला होती हैं वो निभाती हैं, कलाकार बनती हैं, ठीक है, पुरुषों की भूमिका निभाती हैं और पुरुष महिलाओं की भूमिका निभाते हैं। आप यहाँ पर देख सकते होंगे, ये देखिए, ठीक है, महिलाएं मूछे ऊछे लगा के पुरुष बनी हुई हैं, पुरुष बाल वाल लंबे करके महिला बने हुए हैं। महिला पात्रों, जो पुरुष पात्र हैं उनको महिला कलाकारों द्वारा निभाया जाता है और महिला कलाकारों की भूमिकाएं सभी पुरुष अभिनेता द्वारा निभाया जाता है। ऐसे करके रंगमंच होता है ये, ठीक। नेक्स्ट है, in which city Jammu and Kashmir tourist department has organise the Sufi festival in June 2022। Jammu और कश्मीर पर्यटन विभाग ने जून 2022 में किस शहर में सूफी महोत्सव का आयोजन किया है? ये अपने श्रीनगर में किया है सूफी महोत्सव, ठीक। देखते हैं हम थोड़ा। त्योहार का उद्देश्य कश्मीर घाटी में सूफियों और ऋषियों की शिक्षाओं को उजागर करना और उनका प्रचार करना है। अपना जम्मू कश्मीर है नॉर्थ में, पहाड़ी इलाका है, शांत इलाका है, भीड़ भाड़ से दूर है बहुत, ठीक है, कोई पॉल्यूशन नहीं है, कुछ नहीं है, नेचर से घिरा हुआ है, इसीलिए यहाँ सूफिया और ऋषियों की बहुत मान्यता है। तो उन्हीं को मान्यता देने के लिए, उन्हीं का प्रचार प्रसार करने के लिए सूफी फेस्टिवल मनाया गया है, ठीक है। सूफी सॉन्ग सुने होंगे आप लोगों ने, ठीक। तो कौन सी सिटी में? श्रीनगर में। In which city Himachal Pradesh chief minister Jairam Thakur has inaugurated the Kangra Valley Festival 2022। Himachal Pradesh के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने किस शहर में कांगड़ा घाटी ग्रीष्मकालीन महोत्सव 2022 का उद्घाटन किया है? धर्मशाला में। धर्मशाला में कांगड़ा वैली समर फेस्टिवल 2022 का उद्घाटन किया, ठीक है। यह उत्सव गर्मियों के दौरान राज्य में आने वाले पर्यटकों को हिमाचल प्रदेश की संस्कृति और परंपराओं से परिचित कराने के लिए आयोजित किया जाता है, ठीक। और दूसरी बात, अगर हम हिमाचल प्रदेश की बात करें तो ये डिटेल में लिस्ट है इसकी।
नेक्स्ट है which union minister was inaugurated the seventeenth edition of Mumbai International Film Festival on 29 May 2022। देखिए सारे करंट के ही क्वेश्चन चल रहे हैं, ठीक है। 29 मई 2022 को किस केंद्रीय मंत्री ने मुंबई अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के सत्रहवें संस्करण का उद्घाटन किया था? ठीक है, मुंबई अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव था और सेवनटीन्थ एडिशन था, और किसने उद्घाटन किया ये क्वेश्चन पूछ रखे हैं, पीयूष गोयल ने उद्घाटन किया था, ठीक। तो देश की आज़ादी के 50 साल पूरे होने के उपलक्ष्य में भारत के सत्रहवें मुंबई अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में बांग्लादेश को फोकस देश चुना गया था। पूछ सकते हैं कौन सी कंट्री फोकस देश चुना गया, तो बांग्लादेश को, ठीक है। किसने उद्घाटन किया? अपने पीयूष गोयल जी ने, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है अपना in which state the fourth edition of Shirui Lily Festival 2022 was celebrated in May 2021 22। Lily है, फूल है, एक बहुत खूबसूरत फूल होता है। मई 2022 में सिरोई लिली महोत्सव 2022 का चौथा संस्करण किस राज्य में मनाया गया? ये अपना मणिपुर में मनाया गया, ठीक है। थोड़ा इसके बारे में हम देखते हैं क्यों मनाया गया। सिरोई लिली फेस्टिवल है, मणिपुर में मनाया गया, चौथा एडिशन था और ये उद्घाटन किया गया गवर्नर ऑफ मणिपुर ला गणेशन और जो वहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं एन बीरेन सिंह के द्वारा। और ये उखरल डिस्ट्रिक्ट में मनाया गया, उखरल डिस्ट्रिक्ट के सिरोही विलेज ग्राउंड में मनाया गया, ठीक है। मणिपुर तो स्टेट हो गया, प्लेस है अपना उखरल डिस्ट्रिक्ट, उखरल डिस्ट्रिक्ट के भी सिरोही विलेज ग्राउंड में मनाया गया। ऑर्गेनाइज किया गया था ये पूरा department of tourism government of Manipur के द्वारा, ठीक है। अब इसमें क्या है, क्यों मनाया गया ये सिरोही लिली फ्लावर जो है ये this festival celebrated with an aim to create awareness on Shirui lily flower which is also known as the state flower of Manipur. हर किसी स्टेट का अपना अपना फ्लावर है, ठीक है। मणिपुर का है लिली। अब लोग तोड़ दे रहे हैं, फेंक दे रहे हैं, उसकी कदर नहीं कर रहे हैं, तो अवेयरनेस फैलाने के लिए ये त्यौहार मनाया जाता है। नेक्स्ट है Rajasthan became the first to organise the national cooperative masala fair. The fair was hosted in which city? Rajasthan राष्ट्रीय सहकारी मसाला मेला आयोजित करने वाला पहला देश बना। मेले के आयोजन किस शहर में किया गया था? ये अपना जयपुर में किया गया था, ठीक है। राजस्थान तो स्टेट हो गया, लेकिन कौन से शहर में किया गया था? ये जयपुर में किया गया था। नेशनल कोऑपरेटिव मसाला फेयर, मसाला जो हम खाते हैं, ठीक है, उसकी बात चल रही है। Now the next question is, which state government has announced that Dahi Handi will now be organized as an official sport in the state August 2022? कह रहे दही हांडी, हर किसी ने सुना होगा, ये कृष्ण जन्मोत्सव में मनाया जाता है दही हांडी। ऐसे लोग चढ़ते हैं और फिर दही की हांडी तोड़ते हैं, है ना, देखा होगा आपने, आपके यहाँ भी मनाया जाता होगा, हर जगह किया जाता है इसको सेलिब्रेट। लेकिन किस स्टेट ने बोल रखा है कि अब इसको राष्ट्रीय खेल ऑफिशियल स्पोर्ट्स बना दिया जाए, किस स्टेट का? अगस्त 2022 से ये बात चली है, ये महाराष्ट्र ने बोला है।
ठीक है, महाराष्ट्र ने ये घोषणा करी है कि दही हांडी को अब राज्य में आधिकारिक खेल के रूप में मान्यता दी जाएगी। तो आधिकारिक खेल के रूप में मान्यता दी जाएगी तो उसके बाद क्या होता है, फिर कुछ इनाम मिलता है, पैसे मिलते हैं, ठीक है, अगर ऑफिशियल स्पोर्ट बन गया तो वो। नेक्स्ट है the sports department of Punjab is going to organise Punjab Khed Mela, how many sports event will be held. Punjab का खेल विभाग पंजाब खेड़ा मेला आयोजित करने जा रहा है, कितने खेल आयोजन होंगे उसमें? ठीक, तो इसमें होंगे कितने खेल, तीस खेल आयोजन होंगे कह रहे हैं पंजाब खेड़ा मेला में। और वो कौन कौन से खेल होंगे, जैसे एथलेटिक हो गई, वेट लिफ्टिंग हो गई, बैडमिंटन हो गए, क्रिकेट हो गया, साइकिलिंग हो गया, हॉकी, फुटबॉल, ये सारे खेल खेले जाएंगे और तीस खेल तक होंगे वो, मतलब थर्टी स्पोर्ट्स होंगे। ठीक, नेक्स्ट है a week long traditional Kharchi festival of a prayer to fourteen god and goddess was celebrated in which state in July 2022। जुलाई 2022 में किस राज्य में चौदह देवी देवताओं की पूजा अर्चना करने वाले एक सप्ताह तक चलने वाले पारंपरिक खारची उत्सव मनाया गया? कहाँ मनाया गया ये क्वेश्चन पूछ रखा है, त्रिपुरा में। त्रिपुरा में खारची फेस्टिवल मनाया गया, ठीक है, जिसमें चौदह देवी देवताओं की पूजा हुई। ठीक, खारची फेस्टिवल है, त्रिपुरा में मनाया गया, त्रिपुरा के अगरतला में मनाया गया। इसमें जो अपने शिवा भगवान हैं उसको ऑनर दिया गया, उनको ऑनर दिया गया सॉरी, तो उसके लिए ही सेलिब्रेट किया जाता है ये। अगर हम त्रिपुरा की बात करें, मैंने पूरी लिस्ट दे रखी है, कैपिटल सी मिनिस्टर गवर्नर आप देख सकते हैं। Next question is Ambubachi Mela is one of the biggest religious festival of eastern India, in which state it was celebrated in June 2022? Ambubachi Mela पूर्वी भारत के सबसे बड़े धार्मिक त्योहारों में से एक है। जून 2022 में यह किस राज्य में मनाया गया था? ये आसाम में मनाया गया। ठीक, अंबुबाची मेला पूर्वी भारत के सबसे बड़े धार्मिक त्योहारों में से एक है। जून 2022 में इसको आसाम में मनाया गया। ठीक, अंबुबाची मेला है, आसाम में मनाया जाता है स्टेट में। आसाम के गुवाहाटी के कामाख्या टेम्पल में मनाया जाता है। इसमें क्या है, जो देवी कामाख्या है देवालय, उसमें वार्षिक मासिक धर्म पाठ्यक्रम का उत्सव है। कहते हैं कि ऐसा माना जाता है मंदिर की पीठासीन देवी जो देवी कामाख्या है, इस अवधि के दौरान अपने मासिक धर्म के वार्षिक चक्र से होकर गुजरती है। बहुत ज़्यादा मान्यता है, बहुत मानते हैं इन देवी को यहाँ, ठीक है, और ये मेला आयोजन आसाम में किया जाता है। नेक्स्ट है अपना Sao Joao festival is celebrated on twenty fourth June every year in. Sao Joao उत्सव हर साल चौबीस जून को डैश में मनाया जाता है। कहाँ मनाया जाता है? गोवा में। साओ जोआओ फेस्टिवल हर साल चौबीस जून को गोवा में मनाया जाता है। ठीक, साओ जोआओ फेस्टिवल है, स्टेट है गोवा, गोवा के भी नॉर्थ गोवा में, गोवा है एक नॉर्थ में एक साउथ में, दो भाग में बटा हुआ है। नॉर्थ गोवा में मनाया जाता है, नॉर्थ गोवा के सियोलियम विलेज में मनाया जाता है और यह त्यौहार सेंट जॉन the Baptist को समर्पित है, जिन्होंने जॉर्डन नदी पे प्रभु यीशु की स्थापना करी थी, कह रहे हैं, ठीक है, उस उनका रूप लिया था, बैप्टिस्ट लिया था, मतलब दिया था।
और वह जून, अ, 24 जून को मानसून की शुरुआत में आयोजित किया जाता है ये वाला फेस्टिवल, साउ जाओ फेस्टिवल नाम से ही लग रहा है। और गोवा में काफ़ी क्रिश्चियन कम्युनिटी हैं, ठीक। So the next question is which state is the theme state of the 35th Surajkund International Craft Mela 2022? 35वें सूरजकुंड अंतर्राष्ट्रीय शिल्प मेला 2022 का थीम राज्य कौन सा है? अब देखिए कंफ्यूज मत होइए, ये नहीं पूछा है कि कौन से राज्य में मनाया जाता है, ये पूछ रखा है कि थीम राज्य कौन सा है, ठीक है। तो इसका सूरजकुंड इंटरनेशनल क्राफ्ट मेला का थीम राज्य है जम्मू एंड कश्मीर। अब इसमें क्या होता है एक्चुअली, इस मेला में बहुत सारे टैलेंट को मौका मिलता है, हैंडीक्राफ्ट्स हो गए, हैंडलूम्स हो गए, कल्चरल हेरिटेज ऑफ इंडिया हो गए, इन लोग को मौका मिलता है। और इस बार 2022 में अगर हम देखा जाए थीम स्टेट है Jammu and Kashmir and Uzbekistan, ये दोनों पार्टनर नेशन है इसके थीम स्टेट के, ठीक है। और ये कहाँ मनाया जाता है इसके बारे में डिटेल में बताती हूँ, ठीक है। ये फरीदाबाद हरियाणा में मनाया जाता है। इस बार का 35वां एडिशन है और नाम क्या है, सूरजकुंड इंटरनेशनल क्राफ्ट मेला। नेक्स्ट है Sangeet Natak Akademi New Delhi is organise Putul Utsav, a puppet festival in March 2022। It was celebrated in how many cities? ठीक है, अब हर किसी ने देखा होगा कठपुतली, है ना, आ, सुना भी होगा, चलो देखा नहीं है, टीवीज में देखा होगा या किसी ने रियल में देखा होगा, राजस्थान में तो बहुत होते हैं ये कठपुतली के मेले ऐसे, ठीक है। तो कह रहे हैं कि संगीत नाटक अकादमी नई दिल्ली मार्च 2022 में पुतल उत्सव एक कठपुतली उत्सव का आयोजन कर रही है। इसे कितने शहरों में मनाया जाएगा? इसे 5 शहरों में मनाया जाएगा। कौन कौन से वो देखते हैं, वाराणसी, हैदराबाद, अंगुल, न्यू दिल्ली, अगरतला, ठीक है। ये है एक पुत्सव, पुतुल उत्सव पपेट फेस्टिवल है। इसका थीम है आज़ादी के रंग पुतुल के संग। ऑर्गेनाइज किया जा रहा है संगीत नाटक अकादमी के द्वारा। इन 5 सीरीज में मनाया जाएगा। इस आयोजन में कठपुतली के माध्यम से भारत के स्वतंत्रता संग्राम के किस्से सुनाए जाएंगे। बहुत ही अच्छी पहल है, बहुत मज़ा भी आएगा शायद इनको देखने में, बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा, ठीक है, इसमें क्योंकि स्वतंत्रता संग्राम के सारे किस्से सुनाए जाएंगे। नेक्स्ट है in which state President Ramnath Kovind is inaugurated a 5 day Madhavpur Ghed fair on tenth April 2022। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने किस राज्य में 10 अप्रैल 2022 को 5 दिवसीय माधवपुर घेड़ मेले का उद्घाटन किया है? गुजरात में। अब इसमें क्या होता है देखते हैं। इन्होंने 10 अप्रैल 2022 को गुजरात के पोरबंदर जिले के माधवपुर घेड़ गांव में 5 दिवसीय मेले का उद्घाटन किया। इसमें भगवान कृष्ण और जो उनकी वाइफ थी देवी रुक्मणी का शादी का जश्न मनाने के लिए आयोजित किया जाता है। उसमें पूरा दिखाते हैं कैसे इन दोनों की शादी हुई थी। ये मेला बहुत प्रसिद्ध मेला है ये, ठीक है। Next question is which state government has launched the 17th Shala Praveshotsav, the drive of enroll student in primary school in the state? किस राज्य सरकार ने राज्य के प्राथमिक विद्यालयों में छात्रों के नामांकन के लिए अभियान 17वें शाला प्रवेशोत्सव शुरू किया है? ठीक है, गुजरात में शुरू किया गया है।
थोड़ा देखते हैं हम। साला प्रवेशोत्सव है, सेवनटीन एडिशन है, गुजरात के चीफ मिनिस्टर भूपेंद्र पटेल जी ने ये शुरू किया था। अगर गुजरात के बारे में आप देखना चाहते हैं तो नोट डाउन कर लीजिए कहीं पर, ठीक। नेक्स्ट है who inaugurated the twentieth folk fair 2022 and thirteen Krishi fair 2022 in Puri Orissa. Puri Orissa में बीसवें लोक मेले 2022 और तेरहवें कृषि मेला, ठीक है, जो फोक फेयर है, लोक मेला है, उसका तो ट्वेंटियथ एडिशन है और जो कृषि फेयर है उसका थर्टींथ एडिशन है, ठीक है, जो कि पुरी उड़ीसा के पुरी में उद्घाटन किसने किया ये पूछ रखा है। यह है बिमनेश्वर टुडू ने इसका उद्घाटन किया। थोड़ा देखते हैं हम, ठीक है। Minister of state for tribal affair and Jal Shakti, ठीक, ट्राइबल अफेयर एंड जल शक्ति के मिनिस्टर हैं बिबेश्वर टुडू, उन्होंने इसका उद्घाटन किया, ठीक, 2022 में पुरी में, जो उड़ीसा में है, ठीक है, उड़ीसा स्टेट हो गया, पुरी में प्लेस हो गई है, लोकेशन हो गई। ट्वेंटियथ फोक फेस्टिवल था एंड थर्टींथ का कृषि फेयर था, ठीक। नेक्स्ट है the renowned Jaisalmer desert festival 2022 also known as Maru Mahotsav of the golden city was celebrated at which village in Jaisalmer Rajasthan. ठीक है, गोल्डन सिटी इसलिए कहा जाता है क्योंकि यहाँ सब गोल्डन कलर का है। कभी जाना आप देखोगे यहाँ के नॉर्थ ईस्ट वेस्ट साइड सब गोल्डन है, ठीक है, सब गोल्डन बिल्डिंग्स में बनी हुई है। तो ये बोल रहे हैं कि प्रसिद्ध जैसलमेर डेजर्ट फेस्टिवल 2022 जिसे स्वर्ण नगरी के मारव महोत्सव के रूप में भी जाना जाता है, राजस्थान के जैसलमेर के किस गांव में मनाया जाता है। कभी जैसलमेर जाना हुआ तो जरूर जाना, वहाँ बहुत सुंदर है किले बने हुए हैं, सारे गोल्डन बने हुए हैं, इसीलिए गोल्डन नगरी के नाम से जाना जाता है, ठीक है, स्वर्ण नगरी के नाम से जाना जाता है। फिलहाल पूछ रखा है कौन से गाँव में मनाया गया है ये वाला festival, Jaisalmer desert festival 2022, ये पोखरण गाँव में मनाया गया है, ठीक। जैसलमेर डेजर्ट फेस्टिवल है, राजस्थान तो स्टेट हो गया, ठीक है, राजस्थान के जैसलमेर में पोखरण गांव में मनाया जाता है, गांव हो गया पोखरण। यह कार्यक्रम की शुरुआत एक रंगीन भव्य जुलूस के साथ होती है, जिसके बाद मिस पोखरण और मिस्टर पोखरण प्रतियोगिता होती है, ठीक है, उसमें मिस्टर पोखरण और मिस पोखरण जीतते हैं, कंपटीशन होता है। राजस्थान के अल्पसंख्यक मामलों के मंत्री साले मोहम्मद ने इस कार्यक्रम को हरी झंडी दिखा के रवाना किया इस बार। जैसलमेर राजस्थान के सैमसन ड्यून्स में हर साल डेजर्ट फेस्टिवल का आयोजन किया जाता है, बहुत शानदार फेस्टिवल होता है ये भी, ठीक है। राजस्थान के बारे में अगर जानोगे तो यहाँ पे मैंने चीफ मिनिस्टर गवर्नर के नाम दे रखा है। नेक्स्ट है in which state Pusa Krishi Vigyan Mela 2022 was inaugurated by Union Minister of State Kailash Chaudhary in March 2022। मार्च 2022 में केंद्रीय राज्य मंत्री कैलाश चौधरी ने किस राज्य शासित प्रदेश में पूसा कृषि विज्ञान मेला 2022 का उद्घाटन किया? ठीक, दिल्ली में।
दिल्ली में हुआ है, ठीक है। नाम है पूसा कृषि विज्ञान मेला 2022। Union minister of state Kailash Chaudhary के द्वारा इसका उद्घाटन हुआ था, ऑर्गेनाइज किया था आईसीएआर और आईएआरआई के द्वारा, ठीक है। इसका थीम था self reliant farmer with technical knowledge. Next है अपना Sheetal Shashthi is a sacred Hindu festival was celebrated in which state in June 2022? Sheetal Shashthi एक पवित्र हिंदू त्योहार है, आप देख सकते हैं, ठीक है, यहाँ भी देखिए अपने भगवान जी हैं ये सारे, ठीक है, जिसे जून 2022 में किस राज्य में मनाया गया था? उड़ीसा में मनाया गया जून 2022 में शीतल षष्ठी, ठीक। इस त्योहार में भगवान शिव और देवी पार्वती के विवाह पर प्रकाश डाला गया है। आप फोटो से ही लगा लीजिए, फोटो में ही लग रहा है, देखो एक दूसरे को माला पहना रहे हैं, तो इनके विवाह के बारे में ही यहाँ बात होती है, ठीक। नेक्स्ट है बोहंग बिहू और Rongali Bihu, one of the biggest festival of which state, fall in the second week of April every year, marking the beginning of new year and the harvest period. Bohag Bihu या रोंगाली बिहू किस राज्य के सबसे बड़े त्योहारों में से एक है, जो हर साल अप्रैल के दूसरे सप्ताह में आता है, जो नए साल की शुरुआत और फसल की अवधि का प्रतीक है। असम में, ठीक है, असम में मनाया जाता है। नेक्स्ट है Sarhul is the festival of new year was celebrated in which state by the tribal communities as a part of local Sarna religion in April 2022. Sarhul नए साल का त्योहार है जिसे अप्रैल 2022 में स्थानीय सरना धर्म के हिस्से के रूप में आदिवासी समुदाय द्वारा किस राज्य में मनाया जाता है? झारखंड में मनाया जाता है, ठीक है, आदिवासी समुदाय के द्वारा मनाया जाता है। सरहुल का अर्थ है वृक्षों की पूजा करना। यह स्थानीय सरना धर्म के आदिवासी समुदाय द्वारा मनाया जाता है, विशेष रूप से मुंडा, हो, उरांव जनजाति द्वारा मनाया जाता है। पूछ सकते हैं कौन कौन सी जनजाति मनाते हैं, मुंडा, हो और उरांव। यह बसंत की शुरुआत का उत्सव भी है, ठीक है। और अगर आप झारखंड के बारे में नोट करना चाहते हैं यहाँ पे नोट कर लीजिए। नेक्स्ट है which state celebrated the Dol Utsav और Dol Jatra, the festival of colours making the onset of spring season in March 2022। मार्च 2022 में बसंत ऋतु की शुरुआत की चिन्हित करते हुए किस राज्य ने रंगों का त्योहार डोल उत्सव या डोल जत्र मनाया था? ठीक है, तो कौन से स्टेट ने मनाया था ये? वेस्ट बंगाल ने, डोल उत्सव या फिर उसको बोलते हैं डोल जात्रा, ठीक है। तो यह त्योहार भगवान कृष्ण और राधा को समर्पित है और पूर्णिमा के दिन मनाया जाता है। पूछ सकते हैं कौन से दिन मनाया जाता है? पूर्णिमा के दिन। कौन से भगवान को डेडिकेटेड है? लॉर्ड कृष्णा एंड राधा जी को। यह बंगाली कैलेंडर के अनुसार वर्ष का अंतिम त्यौहार भी है। भारत के पूर्वी क्षेत्र में वसंत का त्यौहार डोल जत्र या डोल पूर्णिमा या फिर डोल उत्सव या बसंत उत्सव के रूप में मनाया जाता है। बहुत सारे नाम हैं इसके, कंफ्यूज मत होना। नेक्स्ट है which edition of Khajuraho dance festival held from 20 to 26 February 2022 in Khajuraho Madhya Pradesh. Khajuraho नृत्य महोत्सव का कौन सा संस्करण 20 से 26 फरवरी 2022 तक खजुराहो मध्य प्रदेश में आयोजित किया गया? फोर्टी एट्थ एडिशन था, ठीक है, ये हमें पता चल गया मध्य प्रदेश में खजुराहो डांस फेस्टिवल था 20 से 26 फरवरी 2022 में, एडिशन था 48। खजुराहो डांस फेस्टिवल था मध्य प्रदेश स्टेट में मनाया गया, मध्य प्रदेश के खजुराहो में मनाया गया। 48th addition था ये। मध्य प्रदेश के गवर्नर है मंगू भाई पटेल के द्वारा उद्घाटन किया गया था। और अपना खजुराहो डांस जो फेस्टिवल है 1975 से स्टार्ट हुआ था ये मनाना। ठीक, नेक्स्ट है the three day traditional Torgya festival of which community in Arunachal Pradesh was held in January 2022। Arunachal Pradesh में किस समुदाय का 3 दिवसीय पारंपरिक तोगर्य महोत्सव जनवरी 2022 में आयोजित किया गया था? ठीक, ये किया गया था मोनपा। अरुणाचल प्रदेश का है, स्टेट है अरुणाचल प्रदेश। 3 दिवसीय ट्रेडिशनल फेस्टिवल होता है, तोरगिया फेस्टिवल होता है, ठीक है। और कौन सी कम्युनिटी के द्वारा मनाया जाता है, क्वेश्चन ये पूछ रखा है। मैंने क्या बोला, क्वेश्चन आपसे किसी भी ढंग से पूछ सकते हैं। कौन सी कम्युनिटी मनाती है, कौन से शहर में मनाया जाता है, कौन से डिस्ट्रिक्ट में होता है, स्टेट कौन सा है, एडिशन कौन सा है, या फिर किस भगवान के लिए बनाया जाता है, ठीक है, ये सारे क्वेश्चन पूछ सकते हैं। ये जो तोरगिया फेस्टिवल है मोनपा कम्युनिटी मनाई जाती है अरुणाचल प्रदेश में। तो तोरगिया फेस्टिवल है, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश स्टेट है, अरुणाचल प्रदेश के तावांग मोनेस्ट्री में मनाया जाता है। त्योहार का मुख्य आकर्षण साना छम है, जो भिक्षुओं द्वारा छोगवाल याप और छम तसा मुंडे देवता को प्रदर्शित करने के लिए इनका नृत्य करते हैं, उनको प्रदर्शित करने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट है अपना Kokborok day is a festival celebrated in which state to celebrate the development of Kokborok language. Kokborok दिवस कोकबोराक भाषा के विकास का जश्न मनाने के लिए किस राज्य में मनाए जाने वाला त्यौहार है? ठीक, यह है त्रिपुरा। जैसे अपनी है एक मेनली लैंग्वेज होती है इंग्लिश या फिर हिंदी, लेकिन हर राज्य की अपनी अपनी लैंग्वेज है कुछ ना कुछ, ठीक है। तो कोकबोराक एक भाषा है त्रिपुरा की, तो उसका ही जश्न मनाने के लिए कोकबोराक दिवस भी मनाया जाता है, ठीक। कोकबोराक डे त्रिपुरा में मनाया जाता है, फोर्टी फोर्थ एडिशन था इस बार का। और ये दिवस जिसे त्रिपुरी भाषा दिवस के रूप में भी जाना जाता है, कोकबोराक भाषा को विकसित करने के उद्देश्य से भारतीय राज्य त्रिपुरा में प्रतिवर्ष 19 जनवरी को मनाया जाता है। कोकबोराक त्रिपुरा की आधिकारिक भाषा है। कोकबोराक को पहले त्रिपुरा कोक के नाम से भी जाना जाता था, ठीक। नेक्स्ट है in which following state eighteenth Kachai Lemon festival was held in January 2022। किस राज्य में जनवरी 2022 में 18वां कचाई फेमल फेस्टिवल, मतलब ये नींबू का, नींबू का त्योहार है, ये एटीन्थ एडिशन था इस बार का कचाई लेमन फेस्टिवल का जो एटीन्थ एडिशन था, कौन से स्टेट में मनाया गया? मणिपुर में मनाया गया, ठीक।
तो मणिपुर में मनाया गया कचाई लेमन फेस्टिवल और मणिपुर के उखराल डिस्ट्रिक्ट के कचाई विलेज में मनाया गया। एटीन्थ एडिशन था और इस बार का थीम था organic Kachai lemon for safe environment and rural transformation. इस अनोखे प्रकार के नींबू फल को बढ़ावा देने और नींबू किसानों को प्रोत्साहन करने के लिए हर साल कचाई लेमन फेस्टिवल का आयोजित किया जाता है। और जो कचाई लेमन है वो जीआई टैग है मणिपुर का, इसीलिए इसीलिए इसको लेमन को इतना ज़्यादा वहाँ बहुत बढ़ चढ़ के मनाया जा रहा है, ठीक है। नेक्स्ट है, in which of the following state the traditional new year Losar was celebrated in January 2022। निम्नलिखित में से किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में पारंपरिक नया साल लोसार जनवरी 2022 में मनाया गया है? लद्दाख में, ठीक है। बहुत ही शानदार फेस्टिवल होता है ये लोसार, लद्दाख में मनाया जाता है, ठीक है। यह लद्दाख क्षेत्र में बौद्ध समुदाय द्वारा मनाया जाता है। यह लद्दाखी तिब्बती नववर्ष की शुरुआत को चिन्हित करने के लिए मनाया जाता है। और लोसार एक तिब्बती शब्द है जिसका अर्थ है नया साल, ठीक। नेक्स्ट है, which ministry organise the Hariyali Mahotsav on 8 July 2022 at Talkatora stadium New Delhi in the spirit of Azadi ka Amrit Mahotsav. Again 8 जुलाई 2022 को तालकटोरा स्टेडियम में, जो कि नई दिल्ली में है, वहाँ आज़ादी का अमृत महोत्सव की भावना से हरियाली महोत्सव का आयोजन किया गया, ताकि लोगों के दिलों में आज़ादी के अमृत महोत्सव की फीलिंग आए। तो ये फेस्टिवल हरियाली महोत्सव फेस्टिवल मनाया गया था। ये कौन सी मिनिस्ट्री ने करवाया था? Ministry of environment forest and climate change के द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया था ये, ठीक। यहाँ के तो क्वेश्चन ईयर थे, अब थोड़े वन लाइनर पे बात करते हैं हम। वन लाइनर को भी मैं क्वेश्चन फॉर्म में बनाती तो बहुत लंबी वीडियो बन जाती, इसीलिए, ठीक है। जैसे पहला क्वेश्चन है अपना कि which Indian Institute of Technology celebrating the tenth edition of research scholar festival. ठीक है, रिसर्च स्कॉलर फेस्टिवल है जिसका टेंथ एडिशन हुआ इस बार, कौन सी आईआईटी मनाती है, ये क्वेश्चन पूछ रखा है, आईआईटी मद्रास, ठीक। नेक्स्ट है, who inaugurated the three D North East festival Ishan Manthan at IGNCA New Delhi in March 2022। Ishan Manthan नाम का फेस्टिवल है जो कि तीन दिवस का फेस्टिवल होता है, नॉर्थ ईस्ट फेस्टिवल है कह रहे हैं, ठीक है, नई दिल्ली में मनाया गया था। किसने इसका उद्घाटन किया? और नई दिल्ली के आईजीएनसीए में मनाया गया। आईजीएनसीएन क्या है? Indira Gandhi National Centre for the Arts, ठीक है, इसका उद्घाटन किसने किया? ईशान मंथन का, जी किशन रेड्डी ने। नेक्स्ट है, which state host the twenty third edition of India International Sea Food Show. कौन से स्टेट ने IISS India International Sea Food Show का उद्घाटन किया, होस्ट किया मतलब, और ट्वेंटी थर्ड एडिशन था आईआईएसएस का, तो कोलकाता ने होस्ट किया, ठीक। नेक्स्ट है, in which city Taj Mahotsav ten day festival of art craft and culture was inaugurated on twenty March two thousand twenty two. Taj Mahotsav था, ताज महोत्सव नाम से आपको लग गया होगा ताजमहल कहाँ है, आगरा में है अपना। ताज महोत्सव मनाया गया, दस दिन का फेस्टिवल था जिसमें आर्ट क्राफ्ट कल्चर इन सब के बारे में बात की जाती है। बीस मार्च 2022 को मनाया गया था। कौन से शहर में मनाया गया? आगरा शहर में।
नेक्स्ट है three D international literary festival call Unmesh was held in. तीन दिन का इंटरनेशनल लिटरेरी फेस्टिवल होता है उन्मेष, कौन से स्टेट में मनाया गया? हिमाचल प्रदेश के शिमला में, ठीक है। नेक्स्ट है अपना बैखो फेस्टिवल होता है जिसको असम में मनाया जाता है, कौन से ट्राइब के लोग मनाते हैं? राभा ट्राइब के लोग मनाते हैं, ठीक। नेक्स्ट है अपना लूसुंग, नामसुंग फेस्टिवल भी बोलते हैं इसको, सिक्किम में मनाया जाता है। अगेन कौन से ट्राइब वाले मनाते हैं? भोटियास एंड लेप्चास वाली ट्राइब मनाते हैं, ठीक। यहाँ तक का पूरा था फेस्टिवल पे, फेयर पे। उम्मीद करती हूँ आपको काफ़ी अच्छी लगी होगी वीडियो। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।